तो आज के इस वीडियो का टॉपिक होने वाला है implicit Intent. तो implicit Intent होता क्या है, इसको हम कैसे यूज़ करते हैं और ये कहाँ पे काम आता है और इसमें हम क्या-क्या कर सकते हैं, ये चीज़ हम आगे देखने वाले हैं। तो इस वीडियो में आप आगे तक बने रहिएगा, लास्ट तक आपको ज़रूर कुछ ना कुछ अच्छा सीखने को मिलेगा।
Welcome to new era of Android app development और अब हम बनेंगे Android के चैंपियन।
तो ऐसे काम जिसमें हमें कुछ चीज़ें शेयर करनी हो, जैसे कि मैं यहाँ पे आपको चला के दिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने यूट्यूब चलाया और यूट्यूब चलाने के बाद जब आप शेयर के बटन पे क्लिक करोगे, जैसे कि मेरे पास ये वीडियो है और मैं यहाँ पे जैसे क्लिक करूँगा तो ये शेयर का ऑप्शन आया। तो ये क्या होता है, ये जो हमारा काम होगा, जैसे हम मैसेज जीमेल पे क्लिक करेंगे या मैसेज पे क्लिक करेंगे या किसी और भी यहाँ पे और एप्लीकेशन होंगे उस पर अगर हम क्लिक करते हैं तो ये क्या होता है, implicit Intent की वजह से होता है। तो हम इसको डायरेक्ट क्या कर सकते हैं, अपने ब्राउज़र में ओपन करवा सकते हैं या फिर मैसेज में ओपन करवा सकते हैं, जो भी इस लिंक को सपोर्ट करता है बेसिकली हम वहाँ वहाँ पे जाके इन चीज़ों को शेयर कर सकते हैं। तो ये काम हमारे किस के थ्रू होता है, implicit Intent के थ्रू होता है। और मैं आपको एग्जांपल दिखा देता हूँ। जैसे मैंने फ़ोटोज़ को ओपन किया और देखो यहाँ पे जो अपडेट का बटन है, जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये क्या करेगा, एक दूसरे एप्लीकेशन में मुझे ले गया और वहाँ पे जो भी हमें काम करना है मतलब बेसिकली वो काम कर लेंगे। लेकिन हमारे पास क्या हुआ, उस बटन की क्लिक करते हमारे पास क्या हुआ, प्ले स्टोर हमारा ओपन हो गया। तो ये जो काम हुआ है ये भी किसके थ्रू हुआ है, हमारा इंटेंट के थ्रू हुआ है। और जैसे कि हम किसी बटन पे क्लिक, इस पे हमने जैसे इमेज पे क्लिक कर रखा है, अब जैसे मैंने इस पे शेयर पे क्लिक किया तो मेरे पास जो जो एप्लीकेशन उसको सपोर्ट करता होगा इमेज को, वो ऑप्शंस हमारे पास यहाँ पे आ जाएंगे। तो इस काम को करने के लिए हम किस चीज़ को यूज़ में लेते हैं, इंटेंट को यूज़ में लेते हैं। तो और इंटेंट में भी हम कौन सा इंटेंट यूज़ लेते हैं, implicit Intent यूज़ में लेते हैं। तो चलिए आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं। तो हम यहाँ पे कर लेते हैं न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट और न्यू एम्प्टी व्यू एक्टिविटी को मैं सेलेक्ट किया, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक किया मैंने और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ इसका नाम implicit Intent, ठीक है। और यहाँ पे मैंने किया क्रिएट और इसको हम ग्रेडल को बिल्ड होने देते हैं और बिल्ड को खोल के देख लेते हैं कि कोई एरर ना आ जाए हमारे पास। तो बिल्ड यहाँ पे हमारा सक्सेसफुल हो चुका है। तो इसको हम यहाँ से हाइड कर लेते हैं और इसको मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। और सबसे पहले चलते हैं अपने मेन एक्टिविटी में और यहाँ पे हम कुछ बटन्स को और कुछ चीज़ों को हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे, जिसके थ्रू हम क्या करवाएंगे, implicit Intent काम में लेने के, के लिए। तो यहाँ पे हम क्या-क्या करवाने वाले हैं, एक तो हम करवाने वाले हैं एक बटन के क्लिक पे एक वेब, वेब पेज को ओपन करवाएंगे। तो मैंने यहाँ पे कर लिया इसको कंस्टेंट। एक और हम बटन यहाँ पे लेते हैं और इस पे इसको भी हम कर लेते हैं यहाँ पे कंस्टेंट। और एक और बटन लेते हैं हम यहाँ पे, इसको भी यहाँ पे हम कर लेते हैं कंस्टेंट। अब इसके बाद हम लेके लेंगे एक एडिट टेक्स्ट। तो यहाँ पे मैं टेक्स्ट पे चलता हूँ, एक मैंने लिया यहाँ पे प्लेन टेक्स्ट और इसको भी मैं यहाँ पे कर लेता हूँ कंस्टेंट। और इसके बाद एक और मैं लूँगा क्या, बटन, और बटन को मैं यहाँ पे कर लूँगा कंस्टेंट, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमारे पास यहाँ पे ऐड हो चुकी हैं। अब क्या करना है, इन सब की आईडीज़ और मैं इनके नेम यहाँ पे चेंज कर देता हूँ। तो ये हमारे पास क्या है, बटन है, तो इसका नाम डाल देता हूँ मैं open web, open web पेज, ठीक है। मैं इसको किया कॉपी और यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे कर दिया मैंने इसको रिफैक्टर और यहाँ पे आने के बाद मैंने इसको कर दिया पेस्ट और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ओपन वेब और यहाँ पे लिख देता हूँ मैंने पेज, ठीक है। तो एक बटन हमारा हो गया। इसके बाद लिख देते हैं हम यहाँ पे ओपन फ़ोन कॉल और इसको मैंने किया यहाँ से कॉपी और कॉपी करने के बाद इसको रिफैक्टर कर देते हैं और यहाँ पे आने के बाद इसको करते हैं हम यहाँ पे पेस्ट और यहाँ करते हैं इसको पेस्ट और यहाँ पे लिख लेते हैं फ़ोन, यहाँ पे लिख लेते हैं हम ओपन फ़ोन कॉल और एक और बटन हमारा बचा, इसमें हम लिखेंगे ओपन कैमरा। एक हम कैमरे को भी ओपन करवाएंगे यहाँ पे और यहाँ पे मैं करता हूँ इसको रिफैक्टर और यहाँ पे भी मैं लिख देता हूँ ओपन कैमरा। और लास्ट हमारे पास ये बचा एडिट टेक्स्ट, इसमें हम क्या करवाने वाले हैं, एक टेक्स्ट लिखेंगे और इसमें क्या करेंगे, इस टेक्स्ट को हम यहाँ पे इस बटन के क्लिक पे कहीं पे शेयर करके देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ टेक्स्ट और इसको हम रिफैक्टर करते हैं, ऑलरेडी एग्जिस्ट बता रहे हैं लेकिन हम फिर भी इसको रिफैक्टर करके और यहाँ पे हम डाल देंगे टेक्स्ट शेयर बटन। ओके, तो हमने यहाँ पे सभी के आईडीज़ भी यहाँ पे डाल लिया है। अब चलते हैं इनको हम फाइंड करेंगे यहाँ पे और इनको हम यहाँ पे वर्क में ले लेंगे। लेकिन फाइंड करने के लिए हम यहाँ पे फाइंड बाय आईडी नहीं करेंगे, हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, व्यू बाइंडिंग को यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ व्यू, उससे पहले लिखूँगा मैं बिल्ड फीचर करली ब्रेसेस के अंदर और यहाँ डाल दूँगा मैं view binding equal to true. ये किया हमने और यहाँ पे किया हमने सिंक, बिल्ड को ओपन करके देख लेते हैं और बिल्ड हमारा सक्सेसफुल हो चुका है। अब चलते हैं यहाँ पे मेन डॉट के टी पे और व्यू बाइंडिंग इनेबल कर लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे लिखता हूँ प्राइवेट वैल और यहाँ लिखेंगे हम बाइंडिंग और एक्सटेंड करेंगे इसको ऐसा बाइंडिंग और एक्टिविटी मेन बाइंडिंग और यहाँ लिखेंगे हम बाई लेजी और यहाँ पे लिख देंगे हम binding activity main binding dot inflate और यहाँ पे लिख देंगे हम लेआउट इन्फ्लेटर और यहाँ पे हम लिख देंगे बाइंडिंग डॉट रूट। इससे क्या होगा कि जितने भी आईडी हमने यहाँ पे यूज़ किए हैं इनको हमने यूज़ में लेना चाहते हैं तो हमें बार बार उनको फाइंड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम डायरेक्ट इसको एक्सेस कर सकते हैं हम डायरेक्ट अपने मेन एक्टिविटी में। तो अब हम इन सारे आईडीज़ को यहाँ पे यूज़ कर लेते हैं। तो हमें यहाँ यूज़ करने के लिए क्या करना पड़ेगा, सिंपल सा हमने बाइंडिंग यूज़ किया तो हम यहाँ पे लगाएंगे बाइंडिंग डॉट और सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमारा फर्स्ट बटन है वो क्या है, वो किस चीज़ का बटन है, ओपन वेब पेज। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, dot open web page select किया हमने यहाँ पे, dot set on click listener लगाया हमने इस पर। अब, अब इसके अंदर हमें कुछ कुछ चीज़ें करनी है, तो हम यहाँ पे चारों जो मेथड है उनको हम यहाँ पे जितने भी मतलब बटन है उनको हम यहाँ पे इंप्लीमेंट कर लेते हैं। तो binding dot open phone call dot set on click listener, इसके बाद हमारे पास एक और बटन है बाइंडिंग डॉट ओपन कैमरा, dot set on click listener, ठीक है। और यहाँ पे एक लिख लेंगे बाइंडिंग डॉट लास्ट हमारा क्या है, शेयर बटन। तो यहाँ पे हमारे पास बटन फोर के नाम से वो बटन है, उसका शायद हमारे पास चेंज नहीं हुआ है, तो इसको भी हम यहाँ पे चेंज कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने डाल दिया share button text share button, ठीक है। तो यहाँ पे अब आ जाएगा यहाँ पे बटन की जगह text share button dot set on click listener, on click listener लगाया हमने यहाँ पे। अब इस चारों में हमें क्या बताना है, जो भी हम काम यहाँ पे करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पे ओपन वेब वेब पेज है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, वेब पेज को ओपन करवाएंगे। तो वेब पेज ओपन करवाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, यहाँ पे लगाना पड़ेगा एक Intent. तो यहाँ पे हम बनाते हैं एक वेरिएबल Intent के नेम से। तो यहाँ पे मैंने एक Intent नाम से एक वेरिएबल बनाया, उसमें यहाँ पे मैं एक मेथड इंस्टॉल डालूंगा Intent नाम का, और इसमें हम यहाँ पे जो भी काम करना चाहते हैं वो हम इसको यहाँ पे बता देंगे। तो देखो Intent यहाँ पे क्या क्या चीज़ें यहाँ पे एक्सेप्ट करता है, एक तो Intent एक्सेप्ट करता है, एक स्ट्रिंग एक्सेप्ट करता है, U R I U R I accept करता है, हमारे पास कॉन्टेक्स्ट करता है, और यहाँ पे पैकेज भी हमारे पास यहाँ पे ये एक्सेप्ट करता है। तो हम यहाँ पे ये सब चीज़ें यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या डालेंगे, यहाँ डालेंगे Intent, और यहाँ पे हमें क्या करना है, Intent डॉट, और यहाँ पे हमारे पास बहुत सारे मेथड आएंगे जो चीज़ आप यहाँ पे करना चाहते हो। तो हमें क्या करना है, वेब पेज को हम क्या करेंगे, व्यू करेंगे। तो हम यहाँ पे क्या रखेंगे, एक्शन, एक्शन व्यू हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया, और इसके बाद हम यहाँ पे क्या क्या डाल देंगे, यहाँ पे हम डालेंगे यू आर आई और पार्स। अब हम यू आर एल के लिए हम यहाँ पे U R I parse method का यूज़ करते हैं, और यहाँ पे हम डाल देते हैं अपने जो भी हमारा यू आर एल रहता है वेबसाइट का, वो यहाँ पे हम डाल देते हैं। तो वेबसाइट का यू आर एल हमें कहाँ से मिलेगा, तो हम यहाँ पे डालेंगे, जैसे कि मान लो हम ओपन कर लेते हैं यहाँ पे अपने क्रोम ब्राउज़र को, और यहाँ पे हमारा Neat Roots का वेबसाइट खोल लेते हैं, Neat Roots डॉट कॉम। तो Neat Roots डॉट कॉम मैंने यहाँ पे ओपन किया, तो इसको मैंने यहाँ से क्या किया, कॉपी किया, और कॉपी करते समय कॉपी करा मैंने और यहाँ पे कर दिया जाके पेस्ट। अब एक चीज़ आप तो ध्यान दो कि यहाँ पे क्या क्या एच टी टी पी एस आ रहा है हमारे पास, और यहाँ पे हमारे पास वेबसाइट का डोमेन नेम आ रहा है, और उसके बाद यहाँ पे स्लैश है। तो आपको इसी ऐसे ही आपको भी यहाँ पे लिखना ही पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे आप ऐसा नहीं है कि आप डायरेक्ट Neat Roots डॉट कॉम लिख दो तो आपका ये चीज़ ओपन हो जाएगा, आपको पूरा चीज़ यहाँ पे डालना पड़ेगा, यानी कि एच टी टी पी एस भी आपको यहाँ पे डालना ही है, ठीक है। अब क्या करना है, सिंपल से हमें इस Intent को स्टार्ट करवा देना है। तो स्टार्ट एक्टिविटी, और यहाँ पे हम डाल देंगे Intent, डन। अब इसके बाद हमें क्या करवाना है, नेक्स्ट ऑप्शन में क्या करना है, एक फ़ोन कॉल को हमें यहाँ पे ऑन करना है। तो यहाँ पे सेम चीज़ हम यहीं पे करेंगे, वेल Intent नाम से हमने एक वेरिएबल बनाया और इक्वल टू करते हैं हम इसको, और यहाँ पे हम लगाएंगे Intent, और यहाँ पे सेम हमने ब्रैकेट लगाया, और यहाँ पे भी हम डालेंगे Intent, और इसमें डालेंगे डॉट। अब यहाँ पे भी हमें क्या करना है, व्यू करना है, ऑब्वियस सी बात है, फ़ोन कॉल करेंगे तो व्यू पे हमारे पास आएगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे एक्शन व्यू, सॉरी व्यू नहीं करना हमें, यहाँ पे क्या करना है, हमें एक्शन डायल करना है, क्योंकि हम यहाँ पे क्या चाहते हैं कि नंबर जो भी हम यहाँ पे डालें वो यहाँ पे डायल हो जाए। तो यहाँ पे हम करेंगे डॉट डायल, और यहाँ पे हम डाल देंगे एक्शन डायल करने के बाद आपको इसमें एक चीज़ और डालना पड़ेगा, इसका डेटा डालना पड़ेगा कि आप कौन से नंबर पे कॉल करवाना चाहते हो। तो यहाँ पे हम डालेंगे इंटेंट डॉट डेटा और इक्वल टू कर देंगे हम इसको यू आर आई पार्स, और यहाँ पे हम सेम चीज़ यहाँ पे भी डालेंगे। तो टेलीफोन करने के लिए यहाँ पे हमारे पास क्या होता है, यहाँ पे लिखना पड़ता है टी ई एल और यहाँ पे आपको लगाना पड़ेगा कॉलन, और यहाँ पे आप लगाओगे जो भी आपका नंबर होगा वो आप यहाँ पे लिख दोगे। तो मेरा नंबर है plus one two three four five six seven eight nine, तो मैंने यहाँ तक लिख दिया। और इसके बाद हम क्या करते हैं, एंटर करते हैं और इसको सेम हम स्टार्ट करवा लेंगे, स्टार्ट एक्टिविटी, और यहाँ पे हम डाल देंगे इंटेंट को। तो ये भी हमारे पास हो गया। अब हमें क्या करवाना है, ओपन करवाना है कैमरे को। तो यहाँ पे भी सेम चीज़ करेंगे हम, एक बनाएंगे वेरिएबल, वो भी होगा हमारे इंटेंट नेम से, आप कुछ भी नाम डाल सकते हो। मैं यहाँ पे इंटेंट डाल रहा हूँ, तो यहाँ पे आपने डालना है इंटेंट और यहाँ पे आप डाल दोगे इंटेंट के अंदर। अब हमें यहाँ पे कैमरा ओपन करवाना पड़ता है, तो इसमें एक चीज़ यूज़ होता है मीडिया स्टोर। तो यहाँ पे हम डालेंगे मीडिया, सॉरी यहाँ पे हमें मीडिया स्टोर डॉट, और यहाँ पे आपके पास आ गया यहाँ क्या क्या करना आप चाहते हो, पिक, पिक करना चाहते हो, वीडियो रिकॉर्डिंग ओपन करना चाहते हो, क्या ओपन करना चाहते हो। तो हम यहाँ पे ओपन क्या करवाएंगे, एक्शन इमेज कैप्चर, ठीक है। तो ये हमारा फर्स्ट वाला है, इससे हमारा कैमरा ओपन हो जाता है। तो आप मल्टीपल चीज़ों को यहाँ पे ट्राई करके देख सकते हो। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ स्टार्ट एक्टिविटी और इसमें पास कर दूंगा मैं वापस से इंटेंट। तो और यहाँ पे लास्ट हमारा बच गया शेयर बटन। तो इसमें हम क्या करवाएंगे, सबसे पहले हम अपने जो ये हमारा एक्टिविटी है इसमें जो भी हम टेक्स्ट लिखवाएंगे उसको हम वहाँ पे क्या करेंगे, गेट करेंगे। तो यहाँ पे जो टेक्स्ट लिखा हुआ है इस टेक्स्ट को मैं हटा देता हूँ और यहाँ पे एक सॉरी इसका टेक्स्ट नहीं हटाना था, मैं कंट्रोल जेड करता हूँ और इसका टेक्स्ट हमें यहाँ से हटाना है। तो ये जो नेम, नेम जो टेक्स्ट लिखा हुआ है इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ और ये बाय डिफ़ॉल्ट एम्प्टी रहेगा। और इसमें हिंट हम डाल देते हैं, हिंट, और यहाँ पे हिंट में हम डालेंगे एंटर योर टेक्स्ट। तो यहाँ पे मैंने एक हिंट डाल दिया। अब इस वाले को सबसे पहले हम फाइंड करेंगे और इसको हम यहाँ पे गेट करेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करना चाहते हैं, जो हमारा एक वेरिएबल बनाएंगे और यहाँ पे हमारे पास हम टेक्स्ट के नाम से वेरिएबल बनाया हमने और इक्वल टू कर देंगे हम इसको बाइंडिंग डॉट जो हमारा टेक्स्ट है इस पे हम यहाँ पे करवाना चाहते हैं। तो इसको हमने यहाँ पे फाइंड कर लिया और इसके अंदर जो हमारे पास जो भी होगा उसको हम टू स्ट्रिंग के थ्रू हम यहाँ पे ले लेंगे। टू स्ट्रिंग हमने यहाँ से इसको ले लिया। अब क्या करना है, मैं फॉर्मेट करता हूँ कंट्रोल ऑल्ट एल करके और मैं नीचे करता हूँ इसको थोड़ा सा। अब एक और बनाएंगे हम यहाँ पे। अब क्या करना है, यहाँ पे एक वेरिएबल बनाएंगे वेल और यहाँ पे लिखेंगे हम इंटेंट और यहाँ पे इक्वल टू कर देंगे हम इसको सेम इंटेंट की तरह और यहाँ पे इसमें हम पास करेंगे और यहाँ पे हम डालेंगे इंटेंट डॉट और यहाँ पे हमें क्या करना है, ये इसमें जो भी टेक्स्ट होगा हमारे पास उसको हमें क्या करना है, शेयर करना है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, सेंड एक्शन सेंड, और इसको हम यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे हम इंटेंट डॉट, इसको हमें टाइप बताना पड़ेगा तो टाइप आया यहाँ पे और इक्वल टू कर देंगे हम इसको। ये हमारा टेक्स्ट टाइप का है तो यहाँ पे हमने टेक्स्ट लिख दिया और स्लैश लगा के ये हमारा किस टाइप का है, प्लेन टाइप का, तो हम यहाँ, यहाँ पे हमने लिख दिया प्लेन लिख दिया। ओके, अब इसके बाद यहाँ पे एक और क्या करना है, intent dot put extra. Okay, और यहाँ पे हम डालते हैं इंटेंट, और यहाँ पे लगाएंगे आप डॉट एक्स्ट्रा, यहाँ पे लिखना है आपको एक्स्ट्रा, और यहाँ पे आपको क्या करना है, एक्स्ट्रा करके साथ आपको क्या है, ये हमारा टेक्स्ट टाइप का है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे टेक्स्ट भी लिख देंगे यहाँ पे। तो टेक्स्ट लिखा मैंने, तो यहाँ पे एक्स्ट्रा टेक्स्ट का आ रहा है आपको ऑप्शन, इसको आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे आप लिख दोगे इसको टेक्स्ट, जो हमारा टेक्स्ट है उस टेक्स्ट को यहाँ पे ये ले लेगा। मैं इसको कंट्रोल ऑल्ट करके फॉर्मेट कर लेता हूँ और एक्टिविटी को हम यहाँ पे स्टार्ट कर देंगे, स्टार्ट एक्टिविटी, और यहाँ पे हम डाल देंगे अपना, एक तो होगा हमारा इंटेंट डॉट, यहाँ पे हम करेंगे क्रिएट, सॉरी डॉट क्रिएट। अब यहाँ पे चूज़र नाम का हमारे पास एक ऑप्शन होता है, क्रिएट चूज़र हमें यहाँ पे सिलेक्ट करना है और यहाँ पे हम डाल देंगे इंटेंट, और इसमें हम डाल देंगे एक चीज़ हमें हमें यहाँ पे डालनी पड़ती है स्ट्रिंग के अंदर, आप जो भी इसमें टाइटल देना चाहते हो। जब भी हम शेयर करते हैं कुछ चीज़ तो वहाँ पे एक टाइटल लिखा हुआ आता है, मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे कि ओके मैं आपको वहीं पे दिखा दूंगा, तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ शेयर वाई, और मैं इसको क्या करता हूँ अब यहाँ पे रन करता हूँ। तो यह काम हमारा हो चुका है। अब मैंने इसको रन किया, हमारे एप्लीकेशन का वेट कर लेते हैं इंस्टॉल होने का, और हमारा एप्लीकेशन रन हो चुका है। अब देखो जैसे मैं ओपन वेब पेज पे यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा तो हमारा क्या होगा, Neat Roots की वेबसाइट यहाँ पे ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगी। ये हमारे पास ओपन हो गया। अब मैं बैक करता हूँ, यहाँ पे मैं ओपन फ़ोन कॉल पे यहाँ पे क्लिक करूँगा तो जो भी नंबर हमने वहाँ पे डाला था वही नंबर हमारे पास यहाँ पे आ चुका है। ठीक है, अब मैं बैक करता हूँ वापस से। अब डायरेक्ट इसको मैं यहाँ पे कॉल पे क्लिक करके क्या कॉल कर सकता हूँ। अब यहाँ पे ओपन कैमरा है, तो जैसे मैं ओपन कैमरा पे क्लिक करूँगा तो हमारे पास कैमरा भी ओपन हो चुका है, हम यहाँ पे फ़ोटो भी यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे जो टेक्स्ट है इसमें मैं जो भी टेक्स्ट लिखूंगा उसको मैं शेयर कर पाऊँगा। तो जैसे कि मान लो मेरा नाम लिख लेता हूँ मैं सूरज, और यहाँ पे मैं इसको करूँगा शेयर बटन पे क्लिक, तो देखो जो भी टेक्स्ट हमारे पास था उसका फॉर्मेट अलग आ रहा है थोड़ा सा हमारे पास, लेकिन हम उसको शेयर कर सकते हैं। ठीक है, जो भी एप्लीकेशन इसको सपोर्ट करता है वो हमारे पास यहाँ पे ऑटोमेटिक आ चुका है और हमने उसको यहाँ पे शेयर कर दिया है। लेकिन ये टेक्स्ट हमारे पास अलग फॉर्मेट में आ रहा है, तो इसको हम एक बार चेक करवा लेते हैं क्यों ये क्यों गलत आ रहा है। यहाँ पे हमारे पास जो भी टेक्स्ट था वो हमें बेसिकली यहाँ पे आना चाहिए था। और इसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो हमारा टेक्स्ट वाला जो हमारा वो है एडिट टेक्स्ट, इसको हम यहाँ पे टाइप देखेंगे इसका टाइप क्या है। ठीक है, तो यहाँ पे हम इसको क्रॉस करते हैं और यहाँ पे इसका इनपुट टाइप टेक्स्ट ही है। एक बार हम चलते हैं स्प्लिट में। ओके, तो यहाँ पे सब कुछ सही है। और यहाँ पे मिस्टेक क्या है, यहाँ पे डॉट टेक्स्ट करके हमें यहाँ पे गेट करने के लिए यहाँ पे डॉट टेक्स्ट और लिखना पड़ता है। यहाँ पे आप टेक्स्ट टाइप का डेटा लेना चाहते हो तो वो भी यहाँ पे हमें बताना होता है। ठीक है, अब इसको हम रन करेंगे तब देखते हैं यहाँ पे बिल्कुल ये परफेक्ट काम कर रहा है या नहीं। तो मैंने यहाँ पे रन किया और यहाँ पे मैंने कुछ भी लिख दिया। ठीक है, और यहाँ पे शेयर बटन पे क्लिक किया तो ये देखो जो मैंने लिखा था यहाँ पे वो चीज़ आ चुकी है। जैसे हम यहाँ पे जीमेल पे क्लिक करेंगे तो जो भी टेक्स्ट हमारे पास था वो टेक्स्ट आ चुका है और जीमेल पे हम बस ईमेल लिख के और डायरेक्ट इसको हम यहाँ पे शेयर कर सकते हैं। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं हम किसी नेक्स्ट वीडियो में। तो आज का वीडियो आपको अगर अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हम इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और एक प्यारा सा कमेंट हमारे लिए ज़रूर नीचे ड्रॉप कर दें।